प्यारे बच्चों, मेरा नाम है पुष्प भारती। क्या नाम है?
भारती।
पुष्प भारती। आज हम क्या पढ़ेंगे?
सोनम सो सो रोमन अंक।
रोमन। रोमन अंक या रोमन संख्या। ठीक है, यहाँ पर ये क्या है?
एक।
एक।
वन। वन को हम इस तरह से रोमन में लिखते हैं, एक को, है ना? एक को या वन को हम इस तरह से रोमन में लिखते हैं। रोमन में ऐसे आई बना देते हैं, ऐसे ये वन हो गया। अब टू को कैसे लिखते हैं रोमन में? डबल आई बना देते हैं ऐसे, देखो डबल आई, ये ये टू हो गया। थ्री को कैसे लिखते हैं? तीन ठो आई बना देंगे ऐसे, ये तीन है, ये थ्री हो गया, थ्री या तीन, है ना। फोर को कैसे लिखेंगे? ऐसे, है ना। ये पाँच है, पाँच में से एक कम कर दिए तो चार हो गया, है ना। एक इस सेट किए तो कम हो गया, है ना। तो ये चार इस तरह से लिखते हैं, ठीक। पाँच कैसे लिखते हैं? ये हो गया वी पाँच, ठीक। अब छः लिखना है तो ये पाँच बना के एक ठो यहाँ बगल में जोड़ देंगे तो ये छः हो गया, है ना। पाँच और एक छः, देखो छः को यहाँ पर इस तरह से लिखा गया है सिक्स, ठीक है। सिक्स के बाद यहाँ पर आ गया सेवन। सेवन को कैसे लिखते हैं बताओ?
वी आई आई आई
हाँ हाँ हाँ, दो बार है, तीन बार नहीं है। सेवन में देखो वी और आई आई दो बार, पाँच छः सात, है ना।
हाँ।
तो इस तरह से लिखते हैं, ठीक है। सेवन सात आठ लिखते हैं ऐसे, वी बना के पाँच के बाद छः सात आठ, तीन बार, ठीक है। देखो एक दो तीन बार है यहाँ पर ये, तो ये हो गया आठ, एट, ठीक है।
हाँ।
नाइन, नाइन कैसे लिखेंगे बताओ? नाइन में पहले बनाएंगे दस और दस में से एक घटा देंगे।
आई
दस कैसे बनता है? ऐसे बनता है। दस में से एक घटा दिए इस साइड तो कितना हो गया?
ज़ीरो.
नाइन। ये है ना नाइन, नौ, तो ये दस है, दस में से एक कम कर दिए तो नौ हुआ, तो ये नौ इस तरह से बनेगा। इस साइड एक डंडा लगाना है एक्स के बगल में, इस साइड यहाँ पर डंडा लगा दिए तो ये नाइन हो गया, ठीक है, नौ। अब दस कैसे लिखना है? दस में सीधे सीधे एक्स लिख दोगे तो दस हो जाएगा, एक्स को दस मानते हैं, ठीक है। रोमन में ऐसे एक्स लिख दिए तो ये दस हो गया, देखो ये, ठीक। अब इलेवन कैसे लिखते हैं? देखो इलेवन ऐसे लिखते हैं, इलेवन या ग्यारह ऐसे, दस में एक जोड़ दिए तो ये ग्यारह हो गया, ठीक।
ग्यारह।
अब बीस कैसे लिखते हैं? दो बार दस को लिख दोगे तो बीस हो जाएगा, जैसे एक दस और एक दस तो दस दस बीस हो गया। तो ये देखो दस दस बीस है ना, बीस हो गया, ट्वेंटी, ट्वेंटी इस तरह से लिखेंगे डबल एक्स। और तीस लिखना है तो ट्रिपल एक्स कर दोगे तो, है ना, ये देखो तीन एक्स है, एक दो तीन, ट्रिपल एक्स लिख दिए तो तीस हो गया। फिर चालीस लिखना है तो
चार।
एक्स और एल।
मतलब एल क्या है, एल पचास है तो पचास में से दस कम कर दिए, एक्स का मान क्या है? दस है ना?
हाँ।
यहाँ पर देखो एक्स का मान दस है ना, दस।
हाँ।
तो और एल का मान क्या है? ये देखो पचास में लिखा है एल, पचास है ना, तो पचास में से दस कम किए तो कितना हुआ?
पचास में दस कम चालीस।
चालीस। तो चालीस को ऐसे लिखेंगे एक्स एल, पहले एक्स फिर एल, इस तरह से, है ना? तो ये चालीस इस तरह से लिखा जाएगा, फोर्टी। क्लियर है ना, समझ में आ रहा है?
हाँ।
पहले एक्स फिर एल, चालीस लिखने के लिए। फिर पचास लिखना है अगर रोमन में तो कैसे लिखोगे? सिर्फ एल, इस तरह से। ये देखो एल बस लिखा है पचास, फिफ्टी। साठ लिखना है तो हाँ, तो एल मतलब पचास है ना, ये एल मतलब देखो पचास लिखा है, ये एल मतलब पचास और पचास में दस और जोड़ दिए तो साठ, तो एल एक्स हो जाएगा, है ना, साठ, सिक्सटी।
एल एक्स साठ।
अब आते हैं सेवेंटी, सत्तर पे। सत्तर कैसे लिखेंगे? ये पचास लिखे, पचास के बाद ये साठ, फिर ये सत्तर, डबल एक्स, तो एल और डबल एक्स है ना, एल के बाद डबल एक्स, तो कितना हो गया?
डबल एक्स।
पचास, साठ, सत्तर, सत्तर हो गए।
हाँ।
तो सत्तर इस तरह से लिखेंगे, एल डबल एक्स सत्तर, ठीक है, सेवेंटी, ठीक।
हाँ।
अब आया एट्टी, एट्टी मतलब अस्सी। अस्सी कैसे लिखेंगे? सिंपल है, पचास में दस दस जोड़ते जाओ तो अस्सी बन जाएगा, है ना।
हाँ।
तो जोड़ो, पचास के लिए पहले क्या बनाएंगे?
एल।
एल, तो पचास में एल जोड़े पचास, फिर साठ, सत्तर, अस्सी, ये तीन बार एक्स लगा दिए तो अस्सी हो गया, है ना। ये देखो एल फिर तीन बार एक्स, तो ये अस्सी हो गया, एट्टी। फिर नाइन्टी, नाइन्टी मतलब नब्बे, नब्बे कैसे लिखेंगे यहाँ आप?
X C.
X C, X C कैसे? सी का मान क्या है? सौ। सी का मान क्या है?
सौ।
सी मतलब सौ ना, सेंचुरी, सी मतलब सेंचुरी मतलब सौ, है ना, हंड्रेड। तो कैसे करेंगे इसको? ये सौ में से दस कम कर देंगे, तो सौ में से एक दस एक्स इस साइड लगा देंगे, है ना। उल्टे हाथ साइड लगाओगे तो आप कम कर रहे हो और सीधे हाथ साइड लगाओगे तो आप ज़्यादा कर रहे हो, ठीक है। यदि मान लो हम एक्स को इस साइड लगा दें तो कितना हो जाएगा? एक सौ दस हो जाएगा, ठीक है। भाई सी का मान सौ है और ये एक्स का मान दस है तो एक सौ दस हो गया ना, ये चीज़ हो जाएगी, समझो, ठीक है।
हाँ। हाँ।
तो यहाँ पर हमको नब्बे लिखना है, तो पहले हमने क्या किया, सौ लिखा और सौ में से इस साइड दस कम कर दिया तो कितना हो गया ये?
नब्बे।
नब्बे, नाइन्टी, ठीक है। अब आते हैं हंड्रेड पे, तो हंड्रेड का तो सीधे सीधे है सी, सी मतलब सेंचुरी, सेंचुरी मतलब सैकड़ा, सैकड़ा मतलब हंड्रेड, है ना, सी मीन्स सैकड़ा है या हंड्रेड, ठीक है, समझ में आया।
हाँ।
तो ये तो अभी हमने सौ तक गिनती सुनी। अब पाँच सौ के लिए कौन सा मार्क चलता है? पाँच सौ के लिए डी, डी मतलब फाइव हंड्रेड है ना? फाइव हंड्रेड के लिए यहाँ पर डी चलता है। फाइव हंड्रेड यदि कोई बोले लिखने के लिए तो सीधे सीधे उसका क्या रोमन में कैसे लिखोगे? डी लिख दोगे बस। फाइव हंड्रेड को बोले कोई रोमन में लिखो तो कैसे लिख दोगे? डी लिख दोगे।
डी।
डी मतलब फाइव हंड्रेड। यहाँ पर देखो फाइव हंड्रेड में डी लिखा है है ना? फाइव हंड्रेड डी है ना?
हाँ।
तो ये फाइव हंड्रेड में डी आ जाएगा पाँच सौ में। इसके बाद आ गया एक हज़ार। एक हज़ार में क्या लिखेंगे? पता करो। वन थाउज़ेंड। वन थाउज़ेंड के लिए क्या लिखोगे?
एम।
एम। एम मतलब वन थाउज़ेंड। वन थाउज़ेंड मतलब एक हज़ार, है ना?
हाँ।
समझ गए? ये वन थाउज़ेंड, देखो एम बस लिखा गया है। पाँच सौ के लिए डी और हज़ार के लिए एम, ठीक है? एक बार हम फिर से रिपीट कर देते हैं। वन के लिए एक आई, वन के लिए
ए।
सिंगल आई, टू के लिए डबल आई, थ्री के लिए ट्रिपल आई, फोर के लिए वी वी आई और वी, ठीक है?
आई वी।
और फाइव के लिए सिर्फ वी और सिक्स के लिए वी और आई, सेवन के लिए वी डबल आई और एट के लिए वी ट्रिपल आई और नाइन के लिए आई एक्स, ठीक है? एक्स मतलब हंड्रेड, हंड्रेड में से एक कम हुआ तो आई लगा देंगे पहले, ठीक है? फिर हंड्रेड मतलब एक्स, ठीक है? इलेवन मतलब एक्स आई, ट्वेंटी, ट्वेंटी मतलब डबल एक्स, थर्टी मतलब ट्रिपल एक्स, फोर्टी मतलब, फोर्टी मतलब क्या हुआ? एक्स एल, फोर्टी मतलब हुआ एक्स एल, मतलब एल मतलब पचास, पचास में से दस कम हुए तो चालीस, है ना, एक्स एल।
एक्स
फिर फिफ्टी मतलब एल और सिक्सटी मतलब एल एक्स, मतलब एल मतलब पचास और एक्स, एक्स का मान कितना है दस, तो पचास और दस साठ हो गए, है ना।
हाँ।
तो ये सिक्सटी के लिए, साठ के लिए एल एक्स, सेवेंटी के लिए एल डबल एक्स और एट्टी के लिए एल ट्रिपल एक्स, है ना, और नाइन्टी के लिए एक्स सी, सी का मान है हंड्रेड, हंड्रेड में से दस कम किए तो नाइन्टी हो गया, नब्बे हो गया, है ना। अब ये हंड्रेड, हंड्रेड का मान है सी, सी को लिखते हैं हंड्रेड, ठीक। अब ये फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड को हम कहाँ से दर्शाते हैं? डी से, है ना, डी से फाइव हंड्रेड, और वन थाउजेंड को, एक हज़ार को एम से, ठीक, समझ में आ गया, बस हो गया।
एम से। हाँ।